मेरा नाम शीतल दीपक शिर्के है, मैं श्रमिक नगर साथपूर नासिक में रहने वाली हूँ, कहीं बेठी हो, तो हाथ इला सकते हैं, आप ही हैं, बच्ची आईए साथ में क्या? बच्ची साथ आईए, नहीं आईए, ठीक है, हाथ इला दो एक बार, मेरा नाम शीतल दीपक शिर्के हैं, मैं श्रमिक नगर सत्पूरा नासिक की रहने वाली हूँ, मुबाइल नमबर ये है, मेरी बेटी रेवा दीपक शिर्के छे साल की है, उसे पांस साल की आयू में हाट क की बिमारी हो गए प्रति दिन उसको बुखार आता था 7-8 महिना लगातार बुखार आया बुखार पर असर हाट पर पड़ा डाक्टर गोले इसका हाट 60% काम करना चाहिए पर ये 28% काम कर रहा है आप पत्र हमारे साथ में पढ़ सकते हैं LED पर, TV पर, आस्था चेनल बर हाट 60% काम करना था पर सिर्फ 28% ही काम कर रहा है इसलिए इसको हाट की दवाई शुरू हो गई गुर्देव उसका हाट की काम करने की परसेंटेज बढ़ने की बजाय कम होने लगे 28% इसका हाट काम कर रहा था फिर 19% करा हाट ने फिर 17% काम करा हाट ने फिर 5% काम करा डॉक्टर के हिसाब से बेट पर पड़ी रहने वाली लड़की 5% हाट कम कर रहा है मतलब यह है कि इसका हाट बंध हो चुका है डॉक्टर के हिसाब से इसका हाट बंध हो गया है क्योंकि 5% जिसका हाट काम करता है उसको माना नहीं जाता कि इसका हाट चल रहा है यह बंध हो चुका गुर्देव उसके लीवर और किड्नी में भी काम करना बंद कर दिया सूजा ना गई लीवर किड़नी बेकार हो गई डेमेज हो गई उसके पूरी शरीर में पानी भर गया डाक्टर बोले इसकी कोई गारंटी नहीं है यह एक मरी के तुल्ल है हमारी दृष्टी में यह जा चुकी है फिर मुझे आपकी कथा के बारे में पता चला पशुपति नाध्वरत का वर्णन किया मेरी माने सीहोर गजाकर रुद्राक्ष लाई मैं रुद्राक्छ को राथ को पानी में गला देती थी लोग कहते थे सीहर के रुद्राक्छ में इसकर क्या है पर मैंने खुद प्रयोग करा है गूर्देव पानी में रुद्राक्ष को गलाती थी, बेल पत्र एक लोटा जल महादेव को चड़ाती थी, वो पानी लाकर जब डॉक्टर ने कह दिया कि हमारे हिसाब से इसका लीवर, किड्नी और इसका हाठ सब्बंध हो चुका है, थोड़े दिन किते घंटें चीवित रहेगी, कोई भ क्रिपा का मैं क्या गुणगान करूं गुरुदेव, जो पांच परतिशत हाठ काम कर रहा था, लीवर किड्मी जो काम करना बन कर दी थी, बाबा की क्रिपा से, अब वो 25 परतिशत से उपर काम कर रहा है, और मेरी बेटी अप्थी है, आराम ये बावी, हाथ हिला दो एक ब हम बेटी है, ये शिव है, ओ घड़ी